Hello everyone, this is Pawan Sharma and guys I welcome you all to my channel. और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Intraday Stocks के बारे में जो रहेंगे 9th of March and the day would be Tuesday. एक छोटी सी एडवाइस, कैपिटल बचा के रखें, स्टॉक मार्केट में करियर भी बनेगा, पैसा भी आएगा। आज पैसा है कल नहीं होगा तो कुछ नहीं हो पाएगा, इसीलिए start focusing on your exits और एग्जिट्स ऐसे रखें कि कम लॉस में आप बाहर निकलें। इसीलिए rule number one and rule number second. आगे बात करें मार्केट डैशबोर्ड में, आज Nifty ने गैप अप ओपन किया। एक बार तो लगा कि वापस ऊपर जाएगा, लेकिन 110, 115 के आसपास आने के बाद में एक जो फॉल आया उसके बाद 900 भी क्रॉस कर दिया और क्लोज किया जस्ट 18 पॉइंट्स पॉजिटिव में। अगर हम बात करें Nifty 50 के स्टॉक्स के बारे में तो 27 स्टॉक्स ग्रीन में क्लोज हुए हैं, 33 स्टॉक्स, सॉरी 23 स्टॉक्स नेगेटिव में क्लोज हुए हैं। बात करें एफ I D I की तो डी आई ने सेलिंग करना शुरू कर दिया, अब डी आई की बारी है प्रॉफिट बुक करने की, और एफ आई ने बाय करना शुरू कर दिया है, तो 483 करोड़ बाय एंड 1494 करोड़ का सेल है। बात करें अगर मेजर न्यूज अपडेट्स के बारे में, पहली न्यूज है टाटा मोटर्स को लेके। टाटा मोटर्स के शेयर होल्डर ने एक वोट किया है फेवरिंग that उनका जो पैसेंजर व्हीकल का सेगमेंट है उसको अलग कर दिया जाए और फोकस किया जाए कमर्शियल व्हीकल्स पे ही। तो जो टाटा मोटर्स होगा उसको आप आगे चल के पैसेंजर व्हीकल से अलग होता हुआ देखेंगे। और फिलहाल जो पैसेंजर व्हीकल है वो 9417 करोड़ वर्थ है और जो ये हाइविंग ऑफ रहेगा वो होगा मई जून this year. Just dial आज फिर से 10% अपने अपर सर्किट में था, उसके पीछे का रीजन है एक contract agreement with Star India for IPL 14। BML ने आज फिर से 20% जो है राइज दिखाया है, उसके पीछे का रीजन है कि डिसइन्वेस्टमेंट की जो बात चल रही है पीएसयूज को लेकर, उसमें बीएमएल के पास में काफी सारे नए इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट देखने को मिला है और उसी वजह से आज उसने एक बड़ी राइज दिखाया है। बात करें कल के बारे में, वैसे जो अगर हम लास्ट दो सेशन के बारे में बात करें तो कुछ मेजर अपडेट नहीं हुआ है वर्ल्ड वाइड, ग्लोबली ना ही इंडिया में। ये कह सकते हैं जो बॉन्ड यील्ड्स हैं आज उसने फिर 2% का राइज किया है, जो हमेशा अगर बॉन्ड यील्ड बढ़ते हैं तो इक्विटी मार्केट पे असर पड़ता है। बस एक यही एक मेजर न्यूज है। क्रूड ऑयल का प्राइस अभी भी स्टेबल नहीं हुआ है, थोड़ा सा फिर से बढ़ा है और अब सबकी नजरें इन्फ्लेशन डेटा पे चली गई हैं। हालांकि डेटा ऑलरेडी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इन्फ्लेशन जो है वो 4.83 एक्सपेक्टेड है as compare to 4.06 last month. बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में।
What is arbitrage? आपने सुना होगा कि आप एनएसई पे बाय करें और बीएसई पे सेल कर सकते हैं, तो जो भी डिफरेंस होता है प्राइस का दोनों एक्सचेंज के बीच में वो आप बुक कर सकते हैं, इसी को आर्बिट्रेजिंग कहा जाता है। अभी रिसेंटली आपने इसको जो एनएसई का ग्लिच हुआ था उस टाइम पे जितने भी पोजीशन थी सबको बीएसई पे सेल किया गया था। ऐसा होता नहीं है, इंट्राडे पोजीशन भी वहीं पे सेल की गई थी, वो इसलिए ताकि आपकी पोजीशंस बाद में प्रॉब्लम में ना आए। लेकिन जनरल टर्म्स में बात करें तो उसके लिए आपके पास में पहले ही आपके डीमैट अकाउंट्स में होल्डिंग में वो स्टॉक्स होने चाहिए, तभी आप उसको इंटर एक्सचेंज सेल कर पाएंगे। इसी इंटर एक्सचेंज ट्रेडिंग को आप आर्बिट्रेजिंग कहते हैं। और अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल का अगर पार्ट नहीं है तो आप हमें जाके वहां ज्वाइन कर सकते हैं लाइव सपोर्ट के लिए। ज्वाइनिंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। फ्रेंड्स, हम किसी को भी ऐड नहीं कर सकते हैं चैनल में, सिर्फ 250 फर्स्ट जो मेंबर्स होते हैं उन्हीं को ऐड कर सकते हैं हम। अब हमारे पास में कोई तरीका नहीं है, आपको ही जाके आप लिंक के थ्रू अपने आप को ज्वाइन करना पड़ेगा। हम चाहें तो भी आपको ऐड नहीं कर पाते हैं, तो प्लीज आप जो हमें मैसेज करते हैं तो ये बात हम समझा नहीं सकते, ये एक लिमिटेशन कह सकते हैं चैनल की। तो प्लीज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है आप उसी को यूज किए, अदरवाइज हमें मैनुअली सर्च कीजिए, आपको हमारा चैनल वहां मिल जाएगा। बात करें रिकैप के बारे में, रिकैप में मैंने आपको बर्जर पेंट में दो पॉइंट पे एग्जिट करा दिया था। जब 725 726 के बीच में था तब मैंने आपसे कहा था एग्जिट कर लें, तो which means a minor loss. Same goes with Adani Enterprise. लेकिन अदानी इंटरप्राइज में देखिए स्टॉक ने मैंने कहा था कि 939 35 से पहले एंटर मत कीजिए, और उसके बाद में एक भी क्लोजिंग नहीं आया। हालांकि आपके मैसेज आ गए तो मैं समझ गया था कि आप एंट्री ले चुके हैं, but there was no entry on the buy side, still we managed to come out on cost. Bharat Forge में हमारा फर्स्ट टारगेट पहले ये 935 से पहले हिट हुआ। मैं कहता हूं 935 से पहले कोई ट्रेड नहीं बनता है, सो नो ट्रेड। और सेलिंग साइड में फिर हमारे पास में कोई एंट्री नहीं मिली। बात करें विप्रो में, विप्रो में हमारा जो सेल था 417 का था, तो ऑलमोस्ट हमारे पास में 417 के आसपास ही पूरा दिन गुजारा। और स्टॉक ने गैप अप ओपन करने के बाद में दोबारा एक बार भी बाई साइड की तरफ नहीं गया, which means no trade in Wipro. बात करते हैं Chart Analysis के बारे में और जानते हैं कौन से स्टॉक्स हमने आपके लिए पिक किए हैं और उनके पीछे के रीजंस। अगर आपको स्टॉक मार्केट को प्राइमरी सोर्स ऑफ इनकम बनाना है इन फ्यूचर, तो आपको जो है chart trading, proper stock selections, कैसे लेवल्स को आइडेंटिफाई करते हैं और कैसे आपको ये पता करना है कि आज मार्केट में पॉजिटिविटी रहेगी या नेगेटिविटी रहेगी, तो उसके लिए आपके पास में एक प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। उसके लिए आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेक्निकल ऑनलाइन प्रोग्राम पर, जिसमें आपको ये हर चीज सिखाई जाती है। लेकिन अगर आपके पास में टाइम कम है, आप नहीं चाहते चार्ट ट्रेडिंग करना, तो आप थोड़ी सी नॉलेज के साथ में, मतलब आज मार्केट ऊपर जा सकता है या मार्केट ऊपर नहीं जा सकता, उस बेसिस पे भी आप ट्रेड कर सकते हैं। मार्केट रेंज बाउंड हो तो भी आप पैसा कमा सकते हैं। उसके लिए आपको Options Strategies सीखना पड़ेगा जो हमारे वीकेंड क्लासेस होते हैं। तो अगर आपको दोनों प्रोग्राम के बारे में ज्यादा जानना है तो आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं nine seven double one four double one double zero seven to know more about our training program. तो चलिए वीडियो चार्ट ट्रेडिंग की शुरुआत करते हैं Nifty के साथ में। Nifty ने आज सिर्फ 18 पॉइंट्स पॉजिटिव में क्लोज किया है और Nifty एक स्क्वीज करता जा रहा है एक छोटे से रेंज में, धीरे धीरे वो रेंज कम हो गई है। हमारे पास अब बहुत कम जो है स्पेस रह गया है जहां Nifty अब ट्रेड कर सकता है, अदरवाइज अब टाइम है ब्रेकआउट आने का या ब्रेकडाउन आने का। अगर हम बात करते हैं डेटा के बारे में तो 15,000 पे पहले ही रेसिस्टेंस था और नया बिल्ड हुआ है। लोअर साइड पे 14,600 पे थोड़ा सा सपोर्ट मिला है। मेजर सपोर्ट अभी भी 14,500 के ऊपर है, which means upper side थोड़ा सा अब रेसिस्टेंस बढ़ता जा रहा है, लोअर साइड में सपोर्ट थोड़ा सा शिफ्ट होता जा रहा है। ये इंडिकेट है फॉलिंग मार्केट का। सिमिलरली अगर मैं आपसे कहूं BankNifty में, तो BankNifty में भी अगर आप पैटर्न चेक करेंगे तो ऑलमोस्ट आपको सेम दिखाई देगा। ये BankNifty है, इसमें हमारे पास थर्टी फाइव फाइव हंड्रेड पे नया रेसिस्टेंस बिल्ड हुआ है और जो सपोर्ट है वो थर्टी फोर फाइव हंड्रेड पे शिफ्ट हो गया है। एक छोटा सा हर्डल आपको मिलेगा जो मिलेगा थर्टी फाइव थाउजेंड के ऊपर। अगर ये हर्डल ब्रेक हो जाता है, जो कि आज का क्लोजिंग है 275 का, अगर ये हर्डल ब्रेक हो जाता है तभी समझ जाइएगा कि Nifty एक बड़ा स्मूथली फॉल करेगा। बस अगर BankNifty को होल्ड करना है तो लास्ट स्टेज है समवेयर क्लोज टू 35, और अगर Nifty को होल्ड करना है तो अभी उसके पास में लास्ट स्टेज है 14,900 का। ऊपर की तरफ आज की तरह जा सकता है, हिट करके वापस आएगा, वहीं पर रुका तो समझ जाएगा एक और इनडिसिसिव कैंडल बन जाएगा, वहां नहीं रुका तो इस बार तेजी के साथ नीचे गिरेगा। तो दोनों के लिए मैं इंट्राडे लेवल आपको नीचे प्रोवाइड कर रहा हूं, आप एक बार उनको चेक कर लीजिएगा। बात करते हैं स्टॉक्स के बारे में। हमारा पहला पिक है डीएलएफ। डीएलएफ ने पहले ये देखिएगा, इसने डबल टॉप बनाया है और डबल टॉप बनाने के बाद में टॉप से ही थोड़ा सा अब प्रॉफिट बुकिंग की तरफ जाना शुरू हो गया है, या फिर आप रेड कैंडल कह लीजिए कि सेलिंग में आ गया है। अगर आप ये कहें कि कल के सेशन में ये अपने लो ब्रेक कर देता है, लो ब्रेक करने के बाद में वॉल्यूम थोड़ा सा कम है, अगर लो ब्रेक हो जाता है, क्योंकि जो रेड कैंडल है वो वॉल्यूम के साथ में कनेक्टेड होती है, अगर ज्यादा वॉल्यूम होता तो मैं आपसे कंफर्म कर देता कि ये अब आप सेल कर सकते हैं। अब हमारे पास कंडीशन ये है, आज आपको याद है मैंने कहा था कि आपको 1580 के नीचे अगर 5 मिनट भी ट्रेड कर, 10 मिनट भी ट्रेड करें तभी आप उसको सेल कीजिएगा या पुट लीजिएगा Nifty को, और फिर एक बड़ा फॉल आएगा। सिमिलरली यहां मैं आपसे कहूंगा कि आपको अगर 10 मिनट इस लेवल के नीचे अगर डीएलएफ मिल जाता है तो ये कंफर्म हो जाएगा कि एक बड़ा फॉल आएगा। उसको बाउंस करना है तो यहीं से बाउंस करना है, और उसके ऊपर हमारे पास में फिर से टारगेट यही आएगा 328 टू 330 का। तो ये रीजन है डीएलएफ के पीछे। बात करें अगले स्टॉक के बारे में, हमारा अगला स्टॉक है एसबीआई। एसबीआई देखिए कितनी बार इस सपोर्ट पे आके उसने अपने आप को होल्ड किया है। आज थोड़ा सा कह सकते हैं कल के मुकाबले वॉल्यूम कम है। कैंडल जो बनाया है वो बुलिश रिवर्सल कैंडल बनाया है, तो अगर इसको बाउंस करना है तो यहीं से बाउंस करना है, अदरवाइज अब ये अगर लेवल ब्रेक हो गया which is placed at 385 to 383, अगर अब ये ब्रेक हो गया 10 मिनट उसके नीचे ट्रेड कर गया तो एसबीआई नीचे गिरेगा। बाउंस करना है तो बाउंस करने के बाद फिर से ट्राई करेगा एक बार 400 के लेवल अचीव करने के लिए। अगला ट्रेड है हमारा वो है LIC housing finance. LIC housing finance में देखिए हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है क्लासिक वाला, और अपने नेक लाइन पे ऑलमोस्ट ट्रेड कर रहा है। आज की क्लोजिंग है 432 की, जो नेक लाइन आ रही है वो है 425 से लेके 427 के बीच में। अगर ये 425, 427 तक आ जाता है 429 को ब्रेक करके, तो समझ जाइएगा head and shoulder pattern active हो गया है, और ऐसे टाइम पे स्टॉक बड़ी फॉल लेता है और लगातार दो तीन आपको और फर्दर रेड कैंडल देखने को मिल सकती हैं। जब स्टॉक अपने सपोर्ट लेवल पे होता है तो वो लास्ट ऑप्शन होता है उसके पास में, अब बाउंस बैक करो नहीं तो नीचे गिरेगा। तो यही रीजन है एलआईसी को पिक करने का, because of this pattern and on it support level. अगला स्टॉक है हमारा टाटा मोटर्स। अभी जो मैंने आपको न्यूज सेक्शन में न्यूज के बारे में बताया था कि वो अपने पैसेंजर व्हीकल्स को अलग कर रहे हैं, उसके वजह से थोड़ा सा आपको देखें आप, ये एक बिग रेड कैंडल देखने को मिली। तो अगर ये इन्वेस्टर्स को कल खुश नहीं कर पाएगा तो टाटा मोटर्स में यहीं से फॉल आएगा और अगला टारगेट अब इसमें 300 का होगा। हो सकता है कल एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आए, क्योंकि अगर वो पीवी को अलग करते हैं तो समझ जाएगा एक बड़े सेक्शन को हटाया जा रहा है, आगे चल के शायद वो अच्छा रहे, लेकिन इमीडिएट में सेंटिमेंट्स कभी-कभी नेगेटिव पास ऑन किए जाते हैं। और फ्रेंड्स, जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और मैं हम बार-बार आपसे कहते हैं कि we don't charge for our tips on our Telegram, तो please don't pay to anybody. और जो नंबर हम प्रोवाइड करते हैं ये टिप्स के लिए नहीं है, हम जो ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं उसकी इंक्वायरी के लिए ये नंबर्स अवेलेबल हैं। तो जब आप मैसेज करें तो सिर्फ ट्रेनिंग के लिए मैसेज कीजिएगा, टिप्स के लिए आप अपना और हमारा दोनों का टाइम वेस्ट करते हैं। और जो बाकी लोग प्रोवाइड कर रहे हैं हमारे नाम पे उनको भी प्लीज हमें रिपोर्ट कीजिएगा। बाकी कुछ लिंक्स और अवेलेबल होंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उनको भी जाके एक बार आप चेक कर लीजिएगा। और disclaimer guys that all these videos which I create for you for education purposes. If you are taking any trade on my recommendation, please do consult with your financial advisors before taking those.